सो हलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी काफी बढ़िया होंगे तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं साउथ अफरीका और नेधर लैंड की प्रिक्सन के बारे में आज आप सभी को इस वीडियो में साउथ अफरीका और वर्सिस ने कुछ भी समझ नहीं पाएंगे तो इसके लिए आपको लाश तक को वीडियो को पूरा देखना है एंड तक और आपको दूसरी बात यह है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल वाले नोटिफिकेशन को आलबेस सेट कर दीजिए तो दोस्तो वीडियो में आपको बता देना चाहूँगा कि सबसे पहले अगर आपको किसी भी मतलब टीम की आपको अपने ड्रीम 11 टीम मिनानी है तो सबसे पहले कुछ रिकॉर्ड को जानी है प्लेयर के बारे में जानी है कौन सा प्लेयर किस कंडिशन में खेला किस परफॉर्मेंस में किस टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्म कर रहा है किस टीम के खिलाफ उसका बेकार परफॉर्मेंस रह रह रहा है तो ये सारी चिज़ आपको जानना जरूरी है तब ही आपकी जो टीम है दुस्तों रैंक उन के आस पास जा सकती है दॉस्तो मैं यह नहीं करा है कि आपको ड्रीम एलियुन में रैंक वन लाक की दे दूंगा क्योंकि दूस्तों यह रैंक वन लाना आपका यहां पर बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है तो माइंड को फ्रेस रखिए और आप जब भी प्लेयर को सेलेक्ट करें अपने टीम के लिए तो समल के और अच्छे सेलेट करें तो इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत अच्छी बिडिक्शन लाए हैं और आप आपको थोड़ा सा अच्छी टीम के साथ साथ आपको बताएंगे किस तरह से आपको टीम को लेना चाहिए दोस्तों सबसे पहले टीम को लेने से पहले हम कुछ रिकॉर्ट करने से पहले आपको टीम के रिकॉर्ट करने से पहले आपको टीम के रिकॉर्ट को जानना है कि कैस तो इस टीम की और इस टीम के प्लेयर के काफी अच्छे confidence रहेगा क्योंकि इन्होंने पांच मैच खेला पांचों मैच में सभी अच्छा performance करते वह आ रहे हैं और वर्ल्ड कप मैच खेल लें सभी मैच को वीनी कर रहे हैं तो अच्छा performance यह रहा है इनकी टीम के साइट से अब मैच को लॉस कर दिया यहां पर आप लोग देखिए जो एल का साइन दिखर आपको वह लॉस है ठीक है तो तीन मैच को इन्होंने लॉस ही कर दिया तो इनका confidence काफी कम रहेगा इसके प्लेयर्स का भी confidence कम रहेगा क्योंकि उसके सामने जो टीम आ चुकी है यह दोनों का मैच होने आप उनका है साओध अफरीका और नेधर लैंड का मैच है अब नेधर लैंड क्या सुझति होगी कि भाई जुपिछला मैच मैच अभी साओध अफरीका खेलते नारी सब से अच्छे हुँआ है तो प्लयर्स इऱ छोछ अच्छे हुने अच्छे हैं साउत असथ अफरीका में यहां रिकॉर्ड नेजर्ड लेंद की बात कर लेंद नबनेновते मृफ्टेव को लृफ तो यह मालूं सबाएं किस से जयाधा पूंठाना और किस टीम के के में कंप्लेस को रखना है देखे दोस्तों वेन्यू की यहां पर हम लोग बात करें हिमाचर प्रदेश क्रिकेट एस्टेडियम धहरमसाला इंडिया में मैच है पीछ रिपोर्ट आज की हमारी बैटिंग पीछ रहेगी इस पीछ पर बैट्समें जो है काफी अच्छा पाफॉ हो यहां जादा भी बन सकता है कम भी बन सकता है दोस्तों कि यहांपर विकेट के ऊपने सब कुछ अगर विकेट कम गिरती है तो ज्यादा मतलब रण स्कूर होगा विकेट कजाना इस पीछ के उपर लिया गया है बहतर यहां पर आप लोग देखिए बाइपेसर 44 विकेट 28 28 यानि कि लगबख लगब दोनों ही बॉलर यहां पर अच्छा परफॉमेंस कर लेते हैं जादा का डिफ्रेंस नहीं है है 125 can do fwerk मतलब होता है कि इन दोनों के बीचों में improv mapped हुआ हुआ है तौट अफरिका और नेधरलन के बीच में कओ कितने मुकाबले हुएAT टोटल तो पिछले 5 साल की कारण से हिसाफ से यहां तीन मैच में और सारा मैच यहां पर सांथ आफ्रीका विंड की दो मैच को यहां पर विन की और ऊड़ ड्यर्जिया आतर धा हमकिसी करते हो ने दभाव में नेदर लेंड ही चल रही है तो आपको यहां से भी मालूम जिल जगा होगी कि कौन सी टीम तगड़ी आपको लग रही है जिस जो टीम आपको अच्छी लग रही है उसमें से हमें अपने टीम के लिए ज्यादा रखना है प्लेयर दोस्तों रिकॉर्स को में जा लिए अब हम लोग ट सबस्तों काफी बहतरीन प्लेयर हैं और इनके अंदर काभिलियत है अच्छा परफॉर्मेंस करने का और यह जो टीम है नेदर लैंड उनके खिलाफ में इनका परफॉर्मेंस जो है काफी अच्छा रह चुका है पिछले मैचों में तो इनको अपने टीम में जरूर रखिए सिर्मियर इनके नों अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करता है सवह अधिक By कोरें जानए अपर टीम मैं सिर्व सुनाइब को रख रख़ाए बैटीम की मैं नहीं लए सकते हैं या फिरrit First and Second Crown में आ सकते हैं अच्छा बैटंग कर रहे और इनका बल्ला काफी अच्छा पर्फॉर्म कर रहा है और अच्छा Phopam कर रहे हैं तो इसको अपने टीम में रखना आपके लिए अच्छा वो सकता ला अपने आपको यहां पर दिखाना चाहुगा मैं भाइब तो इसे तो है और जो है आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा हमें लिए वी सिंगोस्तों देखिए थोड़ा सा रिस्की प्लेयर के तौर पर आपके टीम से खेलने वाले आप कभी भी अपने टीम को सेलेक्ट हरें तो हमेशा सेफ प्लेयर के चक्कर में नहीं रहे यूँकि आपको safe player वाली team हमेशा अगर आप 40 रुपए लगाते हैं तो आपको safe वाली team जो है ना आपको 100 रुपए जीजा सकती है 500 रुपए 200 रुपए बस एतना ही win करा सकती है या फिर जादा स्यद्धा आप लोग जी देगा, 2,000 रुपए जीदे, इससे जद्धा विनिंग से नहीं कर सकते है, आप सेफ टीम के जरी, अब सेफ टीम का मतलब क्या होता है, कि सेफ टीम में आप सभी प्लियर को सेफ कोई रखे हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना, अगर के तोर पर आपको खेलते भी दिखाए देंगे क्योंकि इनका पर्षेंटेज लेबल 40 पर्षेंट भी नहीं है और इनका पीछला मैच कुछ खास गूजरा भी नहीं है नेदरलेंड के प्लेयर हैं मेरे साब से इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं तो दोस्तों य बाते हैं आर्डाउंडर सेक्षन में देखिए एड़म मारकरम जो की काभीयत वाले खिलाड़ी है इनके अंदर काफी अच्छा परफॉर्मेंस करने का काभीयत है पिछला मैच इनका काफी अच्छा गुजरा है इनको अपने रख लिए अपने टीमें डी लीडा इसको बहुत अच्छे पूर मतलब गेंदबाज है दोस्तों और अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं बैटिंग भी अच्छा खासा करी लेते हैं एम जैसन की तरफ जा सकते हैं और नीचे में जो आपको दिख रहे होंगे एकर्म एकर्मैन इस्पीनर गेंदबाज है यह थोड़ा स सरिस्की प्लेयर तोर पर खेलेंगे तो मेरे इसाब से आपको आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है क्योंकि दो फॉर्मेंट हो इसके पास मैच इनका काफी अच्छा गुजरा है बान बे तसमलों 59 परशन लोगे ने अपने टीम के लिए सेलेक्ट किया पेसर गेंदबाज है और इस पीच पर पेसर अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं इनको जरूर रखिए अपने टीम में उसके बाद आपको हम बॉलिंग से से नीचो की और आपको सजेस्टन देना चाहिए जो कि आपको पी वन मिकेरन दोस्तों यहां पर दीख रहोंगे नेडरलेंड के प्लेयर है पेसर गेंदबाज है यह भी आपके टीम से थोड़ा सा रिस्की प्लेयर के तौर पर खेलते हुए दिखाए दे क्योंकि इनका पर कियें तो आपकी टीम है जो कि बाकियों के मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगी कि इनको काफी लोगों ने ड्रॉप किया है अपने टीम के लिए तो आप इनको लेते हैं तो थोड़ा से इसकी प्लेयर के तो आप दूसरे जो प्लेयर आप ले सकते हैं महाराज क को मिक्रेन को रख लीजिए और कभी शिरो अबाड़ा है ही हमारे टेम के लिए तो हमारे प्लेयर को जो सेलेक्टिशन है यहां पर टोटल हो चुका है अब दोस्तों बात क्या आता है कि अगर इसमें से कोई प्लेयर नहीं खेलता है किसी कारण से नहीं खेलता है इंजाड ह आकर देंगे वहाँ पर आपको मालूम चलाए कि कौन से प्लेयर अच्छा प्रफॉर्मेंस करेंगे दूसरी ट्रीम आपको देंगे उसकी जगा पर जीरो के बदले आकर मालीजिए वह 200 पॉइंट दे दिया तो आप जील के करीब जा सकते हैं वीन करने के तो आपको समझ में चुका होगा तो तो टेली ग्राम को जईब्ने का तरीका जाई है कि इसी डिस्क्राम कर में चलते हैं कैक्प्टन की तरफ हमें साथ He Esp तोड़ा सा रिसकी डालिये, कैपटन के मुकाबले में, ताकि आपका जो वाइस कैपटन होगा, थोड़ा से रिसकी रहे गा, अगर वो अच्छा पॉपोएंट मिलेका, वाइस कैपटन मेरी साब स्थाप को आल राॉंडर से स्क्सन से बनाना चाए, सहे च्छाए, तो इसके के दमाज है अब मिलेगा की नहीं मिलेगा कोई कंफॉर्म है नहीं पचास ओबर गेम है मिली जाएगा ज्यादा तर तो यहां पर एडम मारकम को आप वाइस कैप्टन के लिए टीम हमारी बंद के त्यार हो चुकी है कुछ इस तरह की टीम है यहां पर आप लोग देख लिए है कर दे दी जाए को जूड़ जाएं जरूरा और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही रहेगा तो दोस्तों आप सभी से कुजारी से से कि अगर आपने अवी टक इस